फ्रेंड्स, भारत की सबसे बड़ी एयरलाइंस कंपनी रह चुकी Jet Airways, जो कि इस समय बंद पड़ी हुई है, इस समय Jet Airways से दो तीन अच्छी खबरें आ रही है। हम अभी आपको इस वीडियो में वो सारी जानकारी बताने वाले हैं जो Jet Airways से जुड़ी हुई है। इसके अलावा हम लोग जानने वाले हैं कि मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन को क्या आदेश मिला है और साथ ही साथ Jet Airways कब से अपनी उड़ानों को शुरू कर सकती है। ये सारी जानकारी आगे आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो आप पूरा देखें, लेकिन उससे पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं यदि आपको Jet Airways से जुड़ी हुई और भी जानकारी वाली वीडियो चाहिए तो। फ्रेंड्स, Jet Airways का मामला इस समय NCLT में अभी भी जारी है और NCLT Jet Airways से जुड़े हुए कई बड़े फैसले सुना रही है, जिसमें कि अभी जो NCLT से बड़ी खबर आ रही है उसके अनुसार Jet Airways के जितने भी पुराने स्लॉट्स हैं वे सभी के सभी स्लॉट्स Jet Airways को वापस किए जाएं। यदि आपको नहीं पता कि स्लॉट्स क्या होता है तो आपको बता दें कि ये एक टाइम होता है जो कि एयरपोर्ट की तरफ से हर एयरलाइंस कंपनी को दिया जाता है, जिस समय के बीच में एयरलाइंस कंपनियां अपने एयरक्राफ्ट को एयरपोर्ट पर उतार सकती हैं। Jet Airways जब बंद हुई थी उस समय Jet Airways के पास तकरीबन 700 स्लॉट्स थे और इन 700 स्लॉट्स में सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि दिल्ली और मुंबई के ही 100 से ज़्यादा स्लॉट्स Jet Airways के पास हैं, यानी कि Jet Airways की सबसे बड़ी संपत्ति इस समय Jet Airways के स्लॉट्स ही हैं। इसको टेम्परेरी बेसिस पर दूसरी एयरलाइंस कंपनियों को डीजीसीए और मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन की तरफ से दे दिया गया था, लेकिन अब NCLT ने डीजीसीए और मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन को ये आदेश दे दिया है कि Jet Airways के पुराने स्लॉट्स फिर दोबारा से Jet Airways को वापस किए जाएं, जिससे कि Jet Airways अपना ऑपरेशन फिर दोबारा से शुरू कर सके। फ्रेंड्स, आपको बता दें कि स्लॉट्स एक एयरपोर्ट्स का टाइम होता है जिस समय के बीच में एयरलाइंस कंपनियों को अपने एयरक्राफ्ट एयरपोर्ट पर उतारने की परमिशन मिलती है। दिल्ली और मुंबई जैसे एयरपोर्ट जहां पर रोजाना की हजारों फ्लाइटें उतरती हैं, ऐसे एयरपोर्ट पर स्लॉट्स काफ़ी महंगे मिलते हैं और Jet Airways के पास दिल्ली के 116 और मुंबई के 214 स्लॉट्स हैं और अब इन्हीं स्लॉट्स को Jet Airways के नए मालिक कार्लो कैपिटल और मुरारी लाल जालान वापस ले रहे हैं। इसके अलावा जब Jet Airways के नए मालिक से पूछा गया कि Jet Airways अपना ऑपरेशन कब से स्टार्ट कर सकती है तो उन्होंने 2021 के मिड का समय बताया है जब Jet Airways दोबारा से अपनी उड़ानों को शुरू करेगी। फ्रेंड, Jet Airways फिर दोबारा से अगर आ जाती है तो यहाँ पर एयरलाइंस कंपनियों के साथ साथ पैसेंजर्स और आम लोगों को भी काफ़ी फ़ायदा पहुँचेगा। इससे मार्केट्स में नए जॉब के ऑफर मिलेंगे और साथ ही साथ फ्लाइटों की किराए में और कमी आएगी।
कोरोना के इस समय में जहां एयरलाइंस कंपनियों को अपने खर्चे निकालने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, वहीं ऐसे समय में अब Jet Airways कैसे रिवाइव होती है, ये एक बड़ा सवाल है। और Jet Airways फिर दोबारा से कैसे पटरी पर आती है, ये भी एक देखने वाली बात है। फ्रेंड्स, हम रेगुलर बेसिस पर इस टॉपिक पर वीडियो बनाकर डालते रहते हैं। यदि आप Jet Airways और बाकी दूसरी एयरलाइंस कंपनियों की न्यूज़ से अपडेट रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको रेगुलर जानकारी वाली वीडियो हमारे द्वारा मिलती रहे।